नमस्ते बच्चों, कैसे आप सब लोग? सो, बच्चों, आज का वीडियो आपको पता ही है कि हम लोग एसएस का करने वाले हैं question paper 3 section D. Paper 2 uploaded है, पेपर 3 का एबीसी ऑलरेडी अपलोडेड है, आपके पास playlist अवेलेबल है। आप मेरे चैनल में जाके playlist में आप जाएंगे तो आपको सारे गाला के पेपर के अलग-अलग सब्जेक्ट के playlist आराम से मिल जाएंगे। तो चलिए बच्चों, अब बिना कोई टाइम वेस्ट किए हम स्टार्ट करते हैं Section D, जो 4 मार्क का क्वेश्चन है। सो 35 नंबर क्वेश्चन कह रहा है give the information about the Vastushastra, और, और भी सेम ही है कि आपको उसी के बारे में डिटेल में थोड़ा बताना है, ठीक है। तो आपको पता है कि वास्तुशास्त्र जो है वो एक साइंस है आर्किटेक्ट का, ठीक है। बेसिकली जब हम लोग घर बनवाते हैं तो हम लोग वास्तु के हिसाब से घर बनवाते हैं कि कौन सी चीज़ कहाँ होनी चाहिए, बाथरूम जो होता है उसका कहाँ पे होना चाहिए, मंदिर का फेस कहाँ होना चाहिए, ठीक है। तो ये, ये हम सब चीज़ें करते हैं। तो, अ, ये हमारी पुरानी ना साइंस, अ, पुराने लाइक इंडिया की बात करते हैं तो ये एक साइंस है जिसके अकॉर्डिंग हम लोग ये, अ, ग्रहों के और डायरेक्शंस के हिसाब से हम लोग चीज़ों को रखते हैं। और हम लोग हिंदुस्तानी तो खैर इस चीज़ में बहुत ज़्यादा, अ, मानते हैं। India's knowledge and contribution Vastushastra is recognized and highly praised by many other countries. ठीक है, बहुत सारी कंट्रीज जो है वो हम, हमको काफ़ी इसको फॉलो करते हैं, यहाँ तक कि अभी वो भी इस तरीके से, अ, स्ट्रक्चर्स जो है वो घर का, लाइक आर्किटेक्ट जो है वो इस तरीके से बनाते हैं। ठीक है, Brahma, Narad, Brihaspati, Bhrigu, व-, अ, Vashishtha and Vishwakarma have made unique contribution in the field of the Vastushastra. On the basis of the principle of Vastu, they have they gave the guidelines for construction of house ना, हाउस हम कहते हैं, टेम्पल कहते हैं हम लोग, पैलेसेस जो होते हैं, यहाँ तक कि घोड़े के तबेले कहाँ होने चाहिए, किले कहाँ होने चाहिए, स्टोर रूम किस तरीके से होना चाहिए, ईच एंड एवरीथिंग ना। इवन तो प्ला-, पूरा का पूरा टाउन का प्लानिंग भी हम लोग पहले तो वास्तु के अकॉर्डिंग ही करते थे। And, uh, Varahamihira was also, has also discuss about Vastu in his book, uh, Brihat Samhita, Samhita, ठीक है। ये कुछ, ये बुक है उन्होंने लिखी हुई है, काफ़ी फेमस बुक है, और जो वास्तु, अ, करते हैं, ठीक है, वो तो इसको बहुत, अ, डीपली फॉलो करते हैं। Then later in the fifteen century Rana Kumbha of Mewar made several improvements in the previous version, ठीक है। उसके बाद उन्होंने थोड़े थोड़े बदलाव किए और उसको रिवाइड किया, मतलब कि रिवाइज किया। और लाइक ट्रेडिशन जो हमारा है उसमें ऐसा कहा जाता है like Vishwakarma is considered as the first architects of God. और उन्होंने वास्तुशास्त्र को 8 सेक्शंस में डिवाइड किया था। In those sections he provided detailed information about the Vastu, such as selecting a location, location कैसा होना चाहिए, शेप कैसा होना चाहिए, यहाँ तक कि जो लैंड होती है ना बेटा, लैंड का भी कोई शेप रेक्टेंगल होता है, कोई ट्रायंगल होता है, ठीक है। तो ये हम, आप, हम तो क्या, हम तो सीधा घर देख लेते हैं, बट, अ, जो इस फील्ड में होते हैं, कंस्ट्रक्शन की फील्ड में, उनको पता है कि, अ, लैंड का भी शेप होता है, तो वो शेप सही है नहीं है, चीज़ों को प्लानिंग करना, ठीक है, टेम्पल्स कहाँ होना चाहिए, डाइनिंग रूम कहाँ होना चाहिए, each and everything is discussed in detail. As the time passes, we observe many changes in Vastu. Earlier, Vastu was explained with the religious perspective in East, but now it is looked at the scientific perspective. ठीक है, तो ईस्ट में जो है वो लाइक पहले इस तरीके से लाइक रिलीजियसली हम फॉलो कर रहे हैं ऐसा माना जाता था, बट अभी इसका साइंस पता होने के बाद पूरे वर्ल्ड में वास्तु को एक बिलीफ नहीं मानते हैं, इसको एक साइंस मानते हैं कि इसके पीछे बहुत बड़ी साइंस है। ठीक है बच्चों, चलिए ना write about the contribution of India in metallurgy. अब मेटलर्जी आपको पता है, लाइक मेटल्स को ज़मीन में से निकालना, फिर प्योरीफाई करना, ठीक है, वो सबको हम जहाँ पे हम टेक्नोलॉजी यूज़ करते हैं, साइंस यूज़ करते हैं, उसको मेटलर्जी कहते हैं। तो खैर हम लोग बहुत पुराने समय से ही, ठीक है, मेटलर्जी जो है वो यूज़ करते आ रहे हैं। And ancient India made extraordinary progress in the field of metallurgy. The proof of this is the metallic idol of the female dancer. ठीक है, अब, अब हमें पता है कि सबसे पुराना जो हमारा इतिहास है, ठीक है, वो है इंडस वैली सिविलाइजेशन का। तो उसके अंदर, अ, जो मूर्तियाँ बनाई जाती थी लड़की के डांस की, फीमेल डांस की, वो मेटल से बनाई जाती थी। और वो मेटल आप सोचो रस्ट नहीं हो रहा है, बहुत लंबे, मतलब वहाँ पे जो आर्किटेक्ट्स को मिला था, ठीक है, फिर हमने बुद्धा के स्टैचूज़ बनाए, वो आपको तक्षशिला में उनको मिले थे। ओके, तो ये सारी की सारी मतलब मेटल में कहाँ हम लोग इतना ज़्यादा, अ, कार्विंग करके इतनी सुंदर हम लोग चीज़ बनाते थे, और तो ये कैसे पॉसिबल है, ठीक है। तो बट ऑब्वियसली पहले प्यूरीफाई करना, फिर उसके अंदर हम लोग कुछ ना कुछ कलाकारी करना। यहाँ तक कि अभी भी ना बहुत सारी मूर्तियाँ जो हैं, ठीक है, अ, चोला पीरियड में भी, लाइक साउथ इंडिया में आपको पता है Chola period one of the most famous, uh, age, और ये काफ़ी लंबे समय तक चोला डायनेस्टी जो थी वो, अ, बरकरार हुई थी। तो उन, तो उस दौरान ना, अ, नटराज, नटराज मतलब कि नाचते हुए, अ, जो भगवान होते हैं ना, ठीक है, जो भी, जो भी डांस फील्ड में होते हैं वो नटराज जी को अपना भगवान मानते हैं। तो, अ, उनका स्टैचू जो है मेटल का बनाया था वो वर्ल्ड फेमस हुआ था। At present this statue is preserve in the museum of Chennai. The museum also has a Asian structure of Lord Rama, ठीक है, in the form of archer, archer, ठीक है, वो जो धनुष चलाते हुए। Uh, fine Asian metal artistic statues of god, goddess, birds, animal, ठीक है, ये सब हमें मिलते हैं। या, अम, बेटल नट कटर्स, ये सारे एग्जाम्पल्स हैं मेटलिक आर्ट के हमारे यहाँ पर। चलिए next question, state the institutional reforms made in the field of agriculture in India. ठीक है, तो एग्रीकल्चर, अब इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म्स के अंदर क्या हुआ था, सब्सिडी। ओके, अब subsidy like the reform in area like land ownership हो गया, क्रॉप्स की सब्सिडी हो गई, सब्सिडी मतलब पता है ना, थोड़ा बहुत गवर्नमेंट हेल्प कर लेती है, ठीक है। And sale of the farm produced are considered as institutional reforms. Reform मतलब कि बदलाव। अब कौन कौन से रिफॉर्म्स हुए थे, मेन हमारा यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। तो अब जैसे कि यहाँ पर the government has abolish the zamindari system, ठीक है, जमींदारी सिस्टम को ख़त्म कर दिया गया ताकि फार्मर्स को परेशानी ना हो, उनको ऐसे अत्याचार हो रहे थे ना उनके ऊपर। And it has frame the land tenancy act, ठीक है, और वहाँ पे कौन सा एक्ट निकल गया, लैंड टेनेंसी, मतलब कि टेनेंट करना ना।
Okay, under the concept of land to the tiller. This law gives the tillers to own the land, ठीक है, टिलर मतलब कि जो खेती बाड़ी करते हैं, ठीक है, to own the land on which they are tilling, जिस पे वो टिलिंग करते हैं वो उस लैंड को खरीद सकते हैं। The disparity among the land owners has been removed by the land ceiling act. Farmers are given, given financial help to crop subsidy, ठीक है, तो जैसे किसान क्रेडिट कार्ड हुए हैं, तो इस तरीके से, अ, कॉर्पोरेट बैंक्स और नेशनलाइज बैंक जो है उनको क्रेडिट कार्ड्स देती है, मतलब कि कुछ फाइनेंशियली हेल्प करती है। तो खैर आपको तो ये ऑलरेडी सब पता ही होगा। ओके, आपने जब चैप्टर आपके स्कूल में चला होगा या कोचिंग्स में तो आपको ये समझाया होगा, तो मैं ज़्यादा इस पर टाइम नहीं वेस्ट कर रही। तो ये पूरा का पूरा आपके पास है कि क्या क्या रिफॉर्मेशंस हुए थे और उसके अंदर जो ऑर्गेनाइजेशन उनके कुछ नाम भी हैं। ये नाम फुल फॉर्म के साथ लर्न करना, वन वन मार्क में आपसे इसके फुल फॉर्म पूछ सकते हैं, ठीक है। चलो ओके बच्चों, now next question, what is unemployment, state the types of unemployment and discuss any four of them, ठीक है। अनएम्प्लॉयमेंट क्या होता है, तो भाई पंद्रह से साठ साल के बीच के जो लोग होते हैं जिनको काम करने की इच्छा होती है बट ना उनको काम मिलता है, ठीक है, और अगर मिलता है तो उतना सही अमाउंट में उनकी क्वालिफिकेशन के हिसाब से नहीं मिलता है, तो उस तरीके से हम उसको बेरोजगार कहते हैं ना, अनएम्प्लॉयड। ओके, अब एक बंदा एम बी ए किया हुआ है, अच्छी खासी स्किल्स है, एजुकेशन है, सब कुछ है, पर फिर भी उसको काम नहीं मिल रहा, okay, and he is willing to work, तो उसको हम अनएम्प्लॉयमेंट कहेंगे। अब अनएम्प्लॉयमेंट कुछ सीजन्स हैं, लाइक सीजनल, सॉरी, अनएम्प्लॉयमेंट कुछ टाइप्स है, जैसे कि सीजनल अनएम्प्लॉयमेंट, ठीक है, कुछ लोग जो होते हैं जो त्यौहार त्यौहार, जैसे अभी उत्तरायण गई थी तो उत्तरायण के समझो पंद्रह बीस दिन पहले, महीने पहले कुछ लोगों ने ठेले ठेले लगा दिए अलग अलग से, ठीक है, वहाँ पे पतंग चरखी जो है वो बेच रहे हैं, फिर उत्तरायण ख़त्म तो बस फिर आपको वो लोग दिखेंगे ही नहीं, तो इस तरीके से हो जाता है सीजनल, ठीक है। उसके अलावा लाइक रेनफॉल के हिसाब से एग्रीकल्चर हो रही है, तो बहुत सारी चीज़ें हैं। फिर आता है फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट, ठीक है। फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट इसका मतलब क्या होता है कि डिमांड और प्रोडक्शन में चेंज होने के कारण आप, आप जो है वो नए नए प्रोडक्ट्स मार्केट में ला रहे हो, ठीक है, और जिनको बनाने आता है वो ठीक है, जिनको बनाने नहीं आता वो तो क्या हो जाएँगे बेचारे, अ, बेरोजगार हो जाएँगे ना, उनको तो पता ही नहीं चला कैसे करना है। फिर आता है structural employment. Structural unemployment is like backward and orthodox, social backwards, traditional orthodoxy, custom, illiteracy, ठीक है, ये वीक सोशल स्ट्रक्चर्स की वजह से जो वर्क है उनको नहीं मिल पाता क्योंकि उनके स्किल्स उतने फुलफिल नहीं होते हैं। एंड डिसगाइज्ड, ठीक है, फिर आता है इंडस्ट्रियल। अब इसके अंदर इन्होंने कुछ मेंशन किया है स्टेट द टाइप्स, अच्छा state the types and discuss any four. अब देखो बच्चा तुम्हें क्या करना है ना, ये सारे जो मैंने रेड में मार्किंग किए हुए हैं वो टाइप्स के नाम है, ठीक है। तो पहले आपको टाइप्स के नाम लिख देना है, उसके बाद इसमें से आपको जो भी चार इजी लगते हैं, समझ में आते हैं, आप उन चार को लिख देना। मैंने छः के छः दे दिए क्योंकि सबका चॉइस अलग अलग होता है ना, ठीक है। तो आपको इनमें से जो ईजी लगता है आप वो चीज़ लर्न करके लिख देना। ओके, फिर आता है डिसगाइज अनएम्प्लॉयमेंट, इंडस्ट्रियल अनएम्प्लॉयमेंट और एडुकेटेड अनएम्प्लॉयमेंट, ठीक है बच्चों।
चलिए चलते हैं आगे। Discuss any four measures to reduce the unemployment in India. ठीक है, तो क्या क्या मेजर्स किए गए बाय द गवर्नमेंट? तो Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act ये एक बनाया गया, मिशन मंगलम बनाया गया, ज्योति ग्राम उद्योग विकास योजना, इंटीग्रेटेड डेयरी डेवलपमेंट स्कीम, ये कुछ बनाए गए। ठीक है, जहाँ पे, अ, अनएम्प्लॉयमेंट को कम करने की आशा मिल सकती है, लाइक ओके, तो ये समथिंग कुछ है, आप देख लीजिएगा ना। Next, why has the government publish the disabled right act 2016 for the disabled students? ठीक है, तो अब देखो सीधी सी बात है, डिसेबल्ड का मतलब क्या होता है, नहीं हम उनको ऐसे पिटी देखते हैं, अरे बेचारे कुछ नहीं कर सकते हैं ये वो, ठीक है, तो लाइक उनको भी इक्वल, अ, क्या बोलते हैं, डिग्निटी के साथ रहने का अधिकार है। Okay, they should uphold the dignity of every person with the disabled society, okay, in society, और ये डिस्क्रिमिनेशन जो है वो बंद हो जाए। ओके, तो इस तरीके से अब आपको पता होगा, एक जस्ट नॉलेज दे रही हूँ मैं, अभी हाल ही में, अ, एक आई ए एस ऑफिसर बनी लेडी, ओके, और वो विकलांग थी, and this was I think first time, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो, फिर भी अगर आपको कुछ पता हो तो आप ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। ठीक है, तो I think, I think she was the first time, और मैं नाम भूल गई हूँ, वो, अ, पहली विकलांग जो है वो आई ए एस ऑफिसर बनी। ओके, तो अब यहाँ पे डिस्क्रिमिनेशन ख़त्म हो रहा है, अगर उनके पास नॉलेज है, डिटर्मिनेशन है, तो वो विकलांग है तो भी वो आई ए एस ऑफिसर बन सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आप फिजिकली बिल्कुल फिट है तो ही बन सकते हैं। ओके, तो ये एग्जाम्पल सेट हुआ हमारे इंडिया में, तो बस वही एग्जाम्पल सेट करने के लिए यही सारे राइट्स जो है वो निकाले गए दो, अ, 2016 में। Okay, and responsibility has been cast upon government to take the effective measures. अब डिसेबल जो है उनको अच्छे से लाइक ना evolve, they, they should get the secured, uh, and evolving dynamic concept, कुछ बेनिफिट्स उनको मिलने चाहिए, वो तो खैर सीधी सी बात है। Uh, every child with a benchmark disability between the age of 6 and 18 should have the right to free education. ठीक है, अगर वो डिसेबल्ड है तो वो फिर भी एजुकेशन ले सकते हैं, वो भी free education. 5% reservation for seats in government, okay, for the higher education with disabilities. Uh, stress has been given to ensure accessibility in public buildings. ठीक है, तो बेसिकली ये सारी की सारी कुछ चीज़ें गवर्नमेंट ने, अ, उनके लिए बनाई, और ता-, ताकि उनको भी एक आम नागरिक की तरह हर एक फैसिलिटी मिले जो एक आम नागरिक को मिलती है, regarding jobs, education, living, society, status and dignity. Okay बच्चा, चलिए चलते हैं हम लोग next question number 39। Okay, you are given an outline map of India, label the following with suitable symbols. ठीक है, जो देखिए मुझे जो सिंबल सही लगा मैंने वो किया। अब सबसे पहला जो है वो काजीरंगा नेशनल पार्क, और उसके साथ ही एक्स्ट्रा क्वेश्चन में है सुंदरबन सेंचुरी। ठीक है बच्चों, तो अब यहाँ पर काजीरंगा नेशनल पार्क, ओके आप देख सकते हैं यहाँ पर। ठीक है, अब मैंने इसको ना यूँ डॉट करके बनाया हुआ है, और ये रहा डॉट, काजीरंगा कहाँ है, आसाम में है। ठीक है, ये रहा आसाम, मैं लिखना भूल गई।
ठीक है, ये आसाम में। फिर सुंदरबन का मैंने ट्रायंगल बनाया है, आप ये देख सकते हैं ये ट्रायंगल, ठीक है, कहाँ पर है, वेस्ट बंगाल में, ठीक है। तो ये क्या है, वेस्ट बंगाल। ओके बच्चों, ऊपर देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, second number, one region producing paddy, उसका और उसका एक्स्ट्रा क्वेश्चन है वन रीजन प्रोड्यूसिंग कॉफ़ी। अब देखो बच्चों, साइड में मैंने पैडी के लिए, अब पैडी एक जगह पे तो नहीं उगेगा ना, बहुत सारी जगह पे चावल उगते हैं। अब ऐसे कुछ पाँच छः तो स्टेट्स थे, पर मैंने यहाँ पे चार जितने कवर किए हैं, पंजाब, यूपी, हरियाणा, एपी और एपी मतलब, अ, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु, ठीक है। अब इसमें से आपको कोई एक ही रीजन बताना है, बट मैंने आपकी सहूलियत के लिए, अ, तीन चार बता दिए। अब मैंने पैडी को साइन क्या रखा है बच्चा, प्लस साइन रखा है, तो आप देखना प्लस साइन आपको जहाँ जहाँ दिखेगी, आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने प्लस साइन रखा है, ठीक है। तो आपको प्लस साइन जहाँ जहाँ मिले वो पैडी की एरियाज हैं, और मैंने नाम भी दे दिए, जैसे ये पंजाब है, ठीक है, ये हरियाणा हो गया, ठीक है, ये यूपी हो गया, उत्तर प्रदेश, ठीक है ना बच्चा, आया ना समझ में। फिर है कॉफ़ी, कॉफ़ी को मैंने सिंबल क्या दिया है, सी एफ का सिंबल दिया हुआ है, ठीक है। अब सी एफ में कहाँ पे है, तमिलनाडु, कर्नाटक, केरला, पता है कॉफ़ी ऑलमोस्ट साउथ साइड ही मिलता है अपने को, ठीक है। तो ये मैंने सी एफ का कर्नाटका, ठीक है, ये केरला पोर्शन और ये तमिलनाडु। फिर आता है कॉपर प्रोड्यूसिंग एरियाज इंडस्ट्रीज़ के लिए, तो एमपी, मध्य प्रदेश, राजस्थान, झारखंड, तो सी यू मैंने सिंबल दिया हुआ है, आप देख सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो सी यू यहाँ पे नज़र आया, यहाँ राजस्थान, मध्य प्रदेश और ये रहा झारखंड, ठीक है बच्चा। ओके, फिर आता है इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री। इसको अब सबसे ज़्यादा electronic industry like IT sector तो कहाँ पर है, आईटी सेक्टर तो है हमारे यहाँ पर, अम, बेंगलुरु में, है ना बच्चों। तो इसके लिए ये रहा बेंगलुरु। ओके, अब यहाँ पर हमारे नंबर थ्री तक हो जाता है। फोर क्या है, rail route from Mumbai to Delhi via Ahmedabad, और फिर है लॉन्गेस्ट नेशनल हाईवे। अभी मैंने ना दूसरे वाले मैप में कवर किया, वरना इसमें ना पूरी खिचड़ी बन जाती, समझ ही नहीं आता, है ना। तो अब देखिए ये रहा मुंबई टू दिल्ली वाया अहमदाबाद, मतलब गांधीनगर से थोड़ा होके जाती है, यहाँ पे सूरत है, बड़ौदा है, ठीक है। इस तरीके से मुंबई से आते आते इस तरीके से जाते हैं। तो ये वाला पूरा रेल ट्रैक मैंने बनाया हुआ है। और दूसरा है नेशनल हाईवे, ठीक है। तो नेशनल हाईवे 44, अब आपको पता है it is the longest one, जो स्टार्ट होता है कन्याकुमारी से, साउथ से, और जाता है नॉर्थ श्रीनगर या कश्मीर, जो भी आप बोल दीजिए, ठीक है। तो ये रहा पूरा रूट उसका, ये complete route national number national highway 44 मैंने बनाया हुआ है, ठीक है ना बच्चों, आया समझ में? ओके, अ, ये न्यू दिल्ली से पास होता है, इसके लिए ये वाला जो जंक्शन पॉइंट है ना वो दोनों का सेम ही है वाला पॉइंट, ठीक है। तो मुंबई टू दिल्ली का भी यही है, और बट ऑब्वियसली यहाँ पे भी दिल्ली जाएगा ही, दिल्ली से ही पास होता है।
सो बच्चा ये था हमारा कंप्लीट Paper 3 का section D solution. I hope आपको समझ में आ चुका होगा। मैंने शॉर्ट में थोड़ा थोड़ा आंसर्स बताए, ज़्यादा डिटेल में लेती तो फिर टाइम कंज्यूम हो जाता, ठीक है। और फिर भी आपको कुछ पूछना हो, कुछ बताना हो, कुछ सजेशन करना हो तो do comment me, no problem. और अभी हम मिलेंगे नेक्स्ट पेपर के साथ नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। Till then keep study, keep hard working. Bye bye बच्चा, गॉड ब्लेस यू ऑल।